Hello, welcome to FTS Stay. पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप F T S, FTS Stay app से कैसे सुंदरबन के लिए हाउसबोट बुक करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप FTS Stay से कैसे आप हाउसबोट हो या आपके पास कोई, अ, घर हो या आपके पास विला हो, फ्लैट हो, आप उसको कैसे रेंट पे लगा सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि आप यहाँ पे जो ऊपर के कॉर्नर पे जो एक तीन लाइन है इसको आपको क्लिक करना होगा। ठीक है, ये तो मेरा प्रोफाइल है। यहाँ पे आपको I am host में जाना होगा। ठीक है, I am host में जाने के बाद आपको यहाँ पे ये पेज खुलेगा। ठीक है, जहाँ से सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रोफाइल क्लिक करके आपको आपके पास जो घर है, देखिए आपको ये चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, यहाँ पे हाउस बोट के लिए तीन चीज़ है और अगर कोई घर है, विला है, फ्लैट है तो उसके लिए दो चीज़ है। ये फ्रंट पेज, ये जो, जो होस्ट का पेज है, ये सबसे मैंडेटरी है। आपको सबसे पहले यहाँ पे अपने घर का नाम, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि मेरे घर का नाम है, जैसे मेरा नाम अभिषेक हाउस मैंने कर दिया। ठीक है, यहाँ होम टाइप में जैसे मेरे पास मान लीजिए कि मेरे पास एक हाउस है तो मैंने यहाँ पे हाउस पे क्लिक कर दिया, ओके कर दिया। आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पे बिजनेस ईमेल, हाउस में आप क्या-क्या फैसिलिटी देंगे वो आपको करना पड़ेगा, हाउस का एड्रेस, नियरेस्ट लैंडमार्क वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। और आप अगर फूड दे रहे हैं, ठीक है, फूड में आप क्या दे रहे हैं और उस फूड का प्राइस आप कितना लेंगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और आप अपने फैमिली के बारे में कुछ भी हो वो लिख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, और यहाँ से आप सेव एंड अपडेट कर देंगे। इसके बाद का पेज है कि क्रिएट रूम। अगर आपके पास हाउस है या घर है या होटल है या विला है या बंगलो है या फ्लैट है तो आपको ये प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा और ये क्रिएट रूम पे क्लिक करना होगा। तो सब इसके बाद मैं, अ, क्रिएट रूम में जाता हूँ। क्रिएट रूम में आपको यहाँ पे नीचे कॉर्नर पे एक प्लस का साइन नज़र आएगा, उसको आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो पेज खुलेगा इसमें आपको रूम का नाम, जैसे मान लीजिए कि अगर मेरे पास एक होटल है, होटल में अगर मेरे रूम नंबर मैं 101 से लेकर 106 तक को रेंट पे लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखूँगा, जैसे मान लीजिए कि मेरे होटल का नाम है होटल अभिषेक 101, जैसे मैंने 101 रूम नंबर है उसको मैंने रेंट पे लगा दिया। ठीक है, बेड टाइप यहाँ पे आपका सिंगल है या डबल है, ठीक है, उसको क्लिक करना है। बाथरूम आपके साथ अटैच्ड है या फिर शेयर करना पड़ेगा, ठीक है, वो कर देंगे। नंबर ऑफ गेस्ट आप कितना अलाउ करेंगे एक रूम में, तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और रूम का प्राइस, ठीक है, वन डे का प्राइस आपको यहाँ पे ये करना पड़ेगा और आप चिल्ड्रन अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे वो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। और एक चीज़ और, आपको यहाँ पे रूम का इमेज लगाना पड़ेगा। ठीक है, आप यहाँ से रूम का इमेज लगा सकते हैं। सेव एंड अपडेट कर देंगे तो ये फिर हो गया।
अब यहाँ पे जो भी आप करेंगे आपको यहाँ पे रूम का वो लिस्ट नज़र आएगा। जैसे मान लीजिए कि मैंने होटल का बात किया था तो होटल में 101 से लेकर 106 तक है, तो वो जो टोटल 6 है वो यहाँ पे ये दिखाई देंगे। अब अब आपके पास अगर हाउस बोट है तो हाउस बोट के लिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आपको यहाँ पे पैकेज पे क्लिक करना होगा। ठीक है, पैकेज में क्लिक करने के बाद जो प्लस का साइन है वो क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे पैकेज का नाम देना पड़ेगा। पैकेज का नाम मतलब आप आप पैकेज का क्या, जैसे मान लीजिए कि मेरे पास हाउस बोट है, मैं उसको टू डेज़ वन नाइट के लिए करूँगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ two days one night package. ठीक है, ड्यूरेशन, ठीक है, ड्यूरेशन मतलब आपके कितना दिन हो गया, तो दो टू डेज़ के लिए टू, वन डे के लिए वन और थ्री डे के लिए थ्री। ठीक है, आप मिनिमम पर्सन कितना अलाउ करेंगे वो यहाँ पे है। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि मेरे हाउस बोट में मिनिमम दो पर्सन अलाउ हैं तो यहाँ पे दो हो गया, और मेरे हाउस बोट में टू डेज़ वन नाइट के लिए टेन परसेंट अलाउ है तो ये टेन। पिकअप प्लेस, ठीक है, आप जहाँ से भी आप इसको पिकअप करेंगे। ठीक है, फूड टाइप आप क्या देंगे, ठीक है, तीनों देंगे या नहीं देंगे, ठीक है, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ से आपको जो आप लिस्ट है वहाँ से वहाँ से आप कर सकते हैं और अपने आप पैकेज के बारे में कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आप पैकेज में अप्लाई करना चाहते हैं। सेव एंड अपडेट कर देंगे। इस तरीके से आप इसमें भी जैसे रूम में रूम क्रिएट कर रहे थे हम लोग, उसी तरीके से यहाँ पैकेज भी क्रिएट करेंगे। बस एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके पास हाउस बोट नहीं है तो आपको बस प्रोफाइल और क्रिएट रूम करना पड़ेगा। और यहाँ से आप गैलरी से आप अपने रूम का बहुत सारा इमेज भी यहाँ देख सकते हैं, एड सम फोटोज़ में जाके। और यहाँ पे आप अपने बिजनेस के बारे में बता सकते हैं। जैसे यहाँ पे आधार कार्ड का फॉर्मेट है, ठीक है, आपके हाउस का लाइसेंस होगा, लाइसेंस का आप अपने बैंक का डिटेल कर देंगे, सेव एंड अपडेट कर देंगे तो आप यहाँ पे होस्ट बन जाएंगे। ठीक है, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। Thank you.